हलो एवरीवन कैसे हो आप सब आयो उपा बच्छे होंगे और मैं आपको बता दूँ कि यह जो क्यूसन्स मैं करवा रहा हूं आपको यह बियस्टी फस्ट इयर जूलोजी की ठीक है अब आप सोचोगे कि यह किस पेपर के क्यूसन है तो मैं आपको बता दूँ यह आपके उनके आएंगे थर्ड पेपर में ठीक है यहनि कि जूलोजी के तीन पेपर होते हूं उसके थर्ड पेपर के क्यूसन है और जिनके दो पेपर होते हूं उसके सेकंड पेपर में आएंगे यह क्यूसन इस तरीके से क्यूसन है और मैं आपको बता दूँ दोजार अठार के ए 20 मिनट हो चुकी है तो यार इतनी मेहनत कर रहे हैं आप लोगों के लिए तो वीडियो को लाइक किया करो और दोस्तों में शेयर भी यह किया करो ताकि हमारा मोटिवेशन भड़े तो सबसे पहले आपन चलेंगे सारे क्यूसन और इस वीडियो में मैंने कम से कम 20 क्यूसन यानि 20 पलस 20 के लगभग क्यूसन कंप्लीट कर लिये हैं जो अतिलगत रात में छोटी क्यूसन है और ये क्यूसन 2018 में आये थे आपके जूलो जी की पेपर में और अब की बार भी इसी तरीके का पैटन आएगा और मै लिस्ट में सब कुछ मिलेगा आपको तो वीडियो को लाइक करो चैनल पर नए हो सब्सक्राइब करो मेरा नाम आप जानते ही हो मनीस है तो साइंस पांडिशन यूटूब चैनल को सब्सक्राइब कर लो फटापट से सब लोग जिन्होंने नहीं किया तो मिलते हैं इन प्राणियों के परिवर्दन का अध्यन कर कॉर्ल एंट वॉन वेयर ने महतुपुन निसकर्ष प्रस्तूत किया वह उन्होंने विविन प्राणियों का परिवर्दन का अध्यन किया और फिर जो एक निसकर्ष निकाला वह निकाला कि प्राणियों के बड़े समू के साम सामानने लक्षनों का भून में ही अपेक्साकरत पहले प्रकट होते हैं और भून प्राणियों के बड़े सम्हूं के सामानने लक्षन भून में अपेक्साकरत पहले भून होता है जिसमें प्राणी छोटा बच्चा होता है तो सामानने जो लक्षन वो तो भून में ही है second की manchat क्या है तो manchat क्या है सुक्राणु में कोशी का द्रव का अधिकांस भाग नस्ट हो जाता है जो थोड़ा सा बचता है वह सुक्राणु के मद्दे भाग में एक पतला सा आवरण बनाता है इसे ही क्या करते है में चैट जिक तो ।क अधिकांस भाग जह वह तो क्या हो जाता है नस्टो हो जाता है और जो बचता है बहुत कम और सुक्राणु के मद्दे में पतलासा आवरन बनाता है वो क्या कहलाता है मैंचेट प्रवेश पत क्यूशन नमर थरी प्रवेश पत को परिवासित कीजिए निशेचन के समय नर प्राक केंद्र संगलन इस्थल की तरफ गमन करता है इसे प्रवेश पत कहते हैं तो ये चीजी तो आपको पता होगी और नेक्स्ट क्यूशन है आपका परिपक्व पुटिका से क्या भी प्राय होता है परिपक्व पुटिका से क्या भी प्राय होता है इस्तनियों के अंडासे में इस्तित होती है जो अंडजनन के दोरान कार्पस Luteum का निर्मान करती है इसतनीयों के अंडा से में इस्तित होती है और जो अंडजन के दोरान कारपस Luteum का निर्मान करती है वो क्या है परिपक पुटी का कहलाती है ठीक है वाइटल रजको के दौवधारण दीजिए और इन क्युशन को आप बिल्कुल वो ना समझें कि ये क्युशन आपके लिए उप्योगी नहीं है आप चाहिए किसी भी उनिविर्सिटी से हो ये सारे क्युशन आपके लिए बहुत हैल्पूफल है तो ये वीडियो आप एंड तक देखो और हाँ ये वीडियो उसको लाइक वगारा किया करो यार आप वाइटल रजको के दो उधारन तो ट्राइपें बिल्यू और प्रोपीडियम आयोडाइड ठीक है अब आता है नेक्स्ट क्युशन पेंडर का केंदर से क्या भी प्राय होता है पेंडर का केंदर क से क्या भी प्राय होता है अंड कोसी का के मद्दे भाग में जननिक बिम्ब के नीचे प्लास्क की आकरती सपेद पीतक पाय जाता है जिसे कहते हैं लेटेब्रा कहते हैं यह केंद्र यह सपेद पीतक से चलकर ब्लास्टो डिस्क की नीच लिसता तक इस्तिता जो इसे पेंडर का केंद्र कहते हैं चोटे-चोटे क्यूसेन ये बहुत जरूरी है इनको किलियर करना और नेक्स्ट क्यूसेन आपका जीनो प्लास्टिक और ओपन को परिभासित करना है ठीक है तो यहां पर मैं बता दू यदि दो दूर के संबन्दों वाली जातियों के भूनों के बीच और ओपन है तो इसी क् तो इसको परिवासीट करना है तो इसकी व्यक्षया यादी सतिगरस्त सती गरत सती इस तान पर उसी अंग नियम्हान लोग इसी अंग में अपने लग चाथी किसी शरीर के अंग में और वहां पर वो सतिगस्त हो जाता है और उसका निर्माण नापर कोई और ही अन्य प्रकार की असना निर्मित हो जाए तो इस प्रक्रिया को कहते हैं क्या कहते हैं विसम काया अंतरन कहते हैं जैसे स्रिम्प पहली न्यूट की आख यदी पूंड रूप से सतिगस्त हो जाए तो आख के इस आपका ओटो लोगस रोपन को परिवासित कीजिए और बोगस जो रोपन उसको यहांपर आपको परिवासित करना था तो इसका अंसर क्या है मैं बता देता हूं यदि सतिगरस इस्तान पर उसी अंग का निर्माण ने होकर किसी अन्य परकार की रसना निर्मित हो से इस प्रक् answer question भी हुई है और answer भी हुई है next question आपका SCNT को पूरा लिखे SCNT यह question आपको समझ में आगया और भी पहले आगया वही repeat हुआ है ठीक है next question आपका SCNT तो somatic cell nuclear transfer विदी यह क्या है SCNT का पूरा name question नमबर दो यानि कि कि आपके 10 question complete होगे अब मैं आपके next आगे करवाता हूँ और यह question आये थे आपके 2017 में और आपको पता है दोस्तों previous year paper के question बहुत सारे previous year जितने भी paper है वो बहुत सारे question आपके next year के examens में आते रहते हैं repeat होते हैं तो पुनरा औरतन सिद्दान्त क्या है ही कल के अनुसार भूर्णिये परिवर्दन के समय प्रतेक जीव अपनी जाती के जाती विकास की कथा का रुपांतरित रूप में पुनरा उर्थ कता का रुपांतरित रूप में पुनरा उर्थी करता है झाल कहा हिवार्स इस प्रेमएडिड के गौल जी का इसे सुक्राणू के एक्रोसॉम का निर्मान होता है यह निसेचन में मैंत्रपूल भूमिका निर्मान होता है तो यह क्या है एक्रोसॉम का निर्मान होता है किस से होता है इस इस यह पर देखो यह क्यूशन आपका एक्रोसोम ठीक है तो एक्रोसोम का जो निर्मान है वो किस्ते होता है इस प्रमेटिड के गोल जी का इसे ठीक है नेक्स्ट क्यूशन आपका पीतक जनन से क्या आसते है तो पीतक जनन से क्या आसते है वाई यह आपका क्यूशन है और इसकान सरफ प्रात्मिक अंड़कोसिका में संचित भोज्य पधार्तो योक ग्लाइकोजन प्रोटीन वसायने का अबोहाइट्रेट का संग्रण क्या कहला जो इस्तंधारीों के सुकराणूं के दूआरा एक्रशूम् दौआर सरावित होता है इसके दौआ अंड़ार अंड़ाणूं के अरिये क्रिट की कोशीकाए हट जाती है तता कोशीक सुकराणूं के संप्रके तो मरग साफ हो जाता है अब आता है आपका next question और ये है आपका प्रांतिस्ता प्रतिक्रिया क्या है तो निशेचन शंकु के निर्मान के तुरंत पस्चाथ अंडाणू के वलकुटी कोसी का द्रू में होने वाले भूतिक रसाइनिक क्रियाओं को प्रांतिस्ता प्रतिक्रिया कहते हैं है शोट शोट कि उसने में ज़्यादा टाइम फिर वीडियो भी ज्यादा लंबा हो जाता है तो फटापट से करवा देता हूं गाइनो जीने सिस को परिवासित किजिए और यह जो परीबास है इनको तो आपको यार रट लेना है याद कर लेना है क्योंकि कोई भरोसा नहीं क किसी भी पेपर में आपके एक्यों सना सकते हैं गाइनो जीनेसिस को परिवासित करें तो वह एनिसेचक जनन जिसमें सक्रिय अंडानू के विकास के लिए सुक्रान द्वारा उद्धिपन दिया जाता है प्रंतु सुक्रानू और अंडानू किंद्रक कसे उजर नहीं होता और विदलन, विदलन के विभाजन तल कौन कौन से हैं तो रेखनसिक, उग्र, उद्रग्र और विश्जूवतिये तल और अक्सांसिये तल तो उम्मिद करता हूँ ये 20 के 20 क्युस्थन आपको 20 से एक दो कम होंगे लगबख 20 क्युस्थन है सारे आपके समझ में आएंगे और आप प्लेलिस्ट में जाकर जूलोजी की सारी क्लास ले सकते हो बहुत सारी क्लास करवा दी आप चाहोते एक मेने के अंदर आपका पूरा कम्प्लीट कोर्स कर सकते हो तो मिलता हूँ मैं आपको नेक्स्ट क्लास में तब तक के लिए देखते रहो प्लेलिस्ट में जाओ और पेपर्स बगारा जितने भी है डाल रखे हैं वो सारे एक बार जूलोजी के कम्प्लीट कर लो तो मिलता है नेक्स्ट वीडियों तब तक के लिए जय हिंद बंदे मात्रम